Hello friends, welcome to food by Ragini. तो फ्रेंड्स, आजकल मार्केट में टमाटर बहुत ही अच्छी क्वालिटी के आ रहे हैं और हमें टमाटर सीज़न के खाने भी चाहिए, बहुत अच्छा होता है हेल्थ के लिए। तो चलिए मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ टमाटर की खट्टी मीठी चटनी या फिर लौंजी बोल सकते हैं, वो भी गुड़ वाली। तो टमाटर को देखिए ऐसे हमें लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लेने हैं पतले पतले, और इसके बाद अब हम पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप जो है सरसों का ही तेल डालें, ठीक है। और जब तेल हल्का सा गर्म हो जाए ना, तब इसमें ये देखिए एक छोटा चम्मच इसमें हम पंचफोरन डालेंगे। अगर आपके पास पंचफोरन ना हो तो आप जो है सौंफ मेथी भी डाल सकते हैं। और इसी के साथ ये देखिए चार सूखी लाल मिर्च और एक तेज़पत्ता हम इसमें डालेंगे और हल्का सा सौटे करेंगे, ठीक है। उसके बाद ये देखिए सात से आठ कलियां लहसुन की बारीक चॉप की हुई, थोड़ा सा एक इंच अदरक का टुकड़ा उसको ग्रेट कर लेंगे और उसको भी हम डालेंगे। तो अदरक को ग्रेट करके अगर डालेंगे ना तो टेस्ट और भी अच्छा आएगा, ठीक है। तो ये जब हल्का सा सौटे हो जाए तब इसके बाद हम कटे हुए टमाटर को डाल देंगे। और अब टमाटर अच्छे से पक जाए ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, उसके लिए हम थोड़ा नमक डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच हमें नमक डालना है। तो अब हम टमाटर को ये देखिए सॉफ्ट होने तक पकाएंगे, जब तक ये टमाटर थोड़े सॉफ्ट ना हो जाए। तो इसके लिए हम कवर कर देंगे और कवर करके इसको हम तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए कुक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए दो से तीन मिनट के बाद हमारे टमाटर एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो इसको अब हम चम्मच की हेल्प से ही ऐसे मैश कर लेना है हमें। तो टमाटर अब अच्छे से मैश हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हम गुड़ डालेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने हाफ के जी टमाटर लिया था, तो उसके लिए हम 200 से 250 ग्राम गुड़ डालेंगे। तो गुड़ मेरा ये बहुत छोटा छोटा है, मतलब बहुत बड़ा गुड़ नहीं है, तो इसलिए मैंने गुड़ को तोड़ा नहीं है, इसके चंक्स नहीं किए हैं, मैंने डायरेक्टली डाल दिया है इसमें। इसी के साथ ये देखिए इसमें थोड़े से सूखे नारियल है ना, उसको बड़े बड़े ऐसे पतले पतले स्लाइस में मैंने कट करके डाल दिया है। और अब इन सारी चीज़ों को हम फिर से कवर करेंगे और कवर करके अच्छे से इसको हम पका लेंगे तकरीबन पाँच मिनट के लिए। बीच बीच में हम एक से दो बार इसको चलाते रहेंगे, ठीक है। तो आप फ्रेंड्स इस तरह से बनाएं, बहुत टेस्टी ये चटनी बनती है। हाँ, ये जो चटनी होती है ना, इसको आप बिना फ्रिज में रखे ही बाहर ही आप रूम टेम्परेचर में तकरीबन एक हफ्ते के लिए तो खा ही सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये लीजिए, पाँच मिनट के बाद ये देखिए हमारी चटनी कुछ इस तरह से हो जाएगी। बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी बनेगी। ये जो टमाटर की गुड़ वाली लौंजी होती है ना, बहुत टेस्टी होती है। इसको आप किसी भी पूड़ी पराठे के साथ खाएंगे ना तो आपके पूड़ी पराठे का स्वाद दोगुना हो जाता है। जाड़ों में, सर्दियों में हमारे यहाँ तो ये अक्सर ही बना करता है। तो एक बार आप ज़रूर बनाएं इस गुड़ वाली लौंजी को, टमाटर की लौंजी को, बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी होता है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको ये मेरी रेसिपी? अगर आपको ये मेरी रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगी ना तो प्लीज़ एक लाइक कर देना। और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लें। तो चलिए मिलते हैं फिर एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you, bye bye.